इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Viby Sachet एंटीपिलेप्टिक दवाओं यानी कि एईडी नामक दवाओं के एक वर्ग से संबंध रखता है। यह एक प्रिस्क्रिप्शन दवा है जिसका उपयोग मिर्गी यानी कि दौरे और शिशु की ऐंठन के इलाज के लिए किया जाता है। इसका उपयोग अकेले या अन्य दवाओं के संयोजन में किया जा सकता है। Viby Sachet भोजन के साथ या भोजन के बिना लिया जा सकता है। हालांकि इसे हर दिन एक ही समय पर लें क्योंकि इससे शरीर में दवा के स्तर को लगातार बनाए रखने में मदद मिलती है। यदि आप एक खुराक से चूक गए हैं तो इसे याद करते ही लें और बेहतर महसूस होने पर भी उपचार का पूरा कोर्स समाप्त करें। अपने डॉक्टर से बात किए बिना अचानक दवा बंद करने से आपकी स्थिति और खराब हो सकती है। इस दवा के कुछ सामान्य Side effects में धुंधली दृष्टि, जोड़ों का दर्द, कपकपी, थकान, ऊपरी श्वसन पथ का संक्रमण, आक्रामकता, दोहरी दृष्टि, निस्टागमस यानी कि अनैच्छिक नेत्र गति और परिवर्तित चलना शामिल हैं। इससे दृष्टि की हानि भी हो सकती है, इसलिए उपचार शुरू करने से पहले और उसके बाद नियमित रूप से आंखों की जांच करवाना बेहतर होता है। यह चक्कर आना और नींद का कारण भी बन सकता है, इसलिए जब तक आप यह नहीं जानते कि यह दवा आपको कैसे प्रभावित करती है, तब तक गाड़ी न चलाएं या ऐसा कुछ भी न करें जिसमें मानसिक ध्यान केंद्रित करने की आवश्यकता हो। वजन कुछ मामलों में बढ़ सकता है, लेकिन स्वस्थ संतुलित आहार और व्यायाम करके इसे नियंत्रित किया जा सकता है। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।